सुपरवाद बच्चो अब तक हमने सर्वुनाम के तीन भेद पड़े पुरुस वाचक सर्वुनाम, निश्चे वाचक सर्वुनाम और अनिश्चे वाचक सर्वुनाम आज हम पढ़ने जा रहे हैं प्रेश्न वाचक सर्वुनाम यानि जहां प्रश्न किया जाए जैसे क्या कहां किदर कौन जिस सर्वनाम सब्द का प्रियोग प्रश्न पूछने के लिए किया जाता है उसे प्रश्न वाचक सर्वनाम कहते हैं पर ध्यान रखें कि हर प्रश्णवाचक सब्द सर्वनाम नहीं होता केवल वही सब्द प्रश्णवाचक सर्वनाम होते हैं जिनका उत्तर संग्या या सर्वनाम में मिलता है अब जैसे इस चित्र में देखो इस वाक्य से कि इस थेले में क्या है इस थेले में क्या है तो इस खड़ा है अब वहाँ देखो कौन खड़ा है कोई व्यक्ति खड़ा है तो व्यक्ति क्या हो गई संग्या हो गई तो वही सब्द प्रश्ण वाचक सर्वनाम होते हैं जिनका उत्तर किसी संग्या या सर्वनाम में मिलता है पाच्वा है संबंद वाचक सर्वनाम यानि किसी के प्रती संबंद प्रकट करना जैसे जो सो जैसा वैसा जिसकी उसकी यानि जिन सर्वनाम सब्दों का प्रियोग संबंद बताने के लिए किया जाता है उन्हें संबंद वाचक सर्वनाम कहते हैं उधारन के लिए जैसा बोगे वैसा काटोगे यानि यहाँ पर देखो यह बच् चाट होगे यहांनि जैसी फसल भोगे, जैसे खेत में 20 डालोगे वैसी तुमारी फसल अच्छी उगी, जैसे तुम अच्छी मेहनत करोगे तुम इसका फल भी अच्छा होगा, जैसा भोगे वैसा काट होगे, एक दूद संबन्द बता रहा है, इसी तरह जो परिस्रम करेगा सो सफल होगा जो मेनत करेगा तो उसको सफलता प्राप्त होगी छटा है निजवाचक सर्वनाम यानि स्वेम अपने आप खुद आप यानि निज यानि अपना खुद के लिए जो कार्य होता है उसे कहते हैं निजवाचक सर्वनाम जिन सरवनाम सब्दों का प्रियोव करता अत्वा वक्ता, करता यानि जो करने वाला है, वक्ता बोलने वाला, अपने लिए करता है उन्हें निजवाचक सरवनाम कहते हैं. अब उधारन के लिए देखो मैंने ये model swim बनाया है इस बच्चे ने ये model बनाया है जो खुद बनाया है यानि अपने आप तो यहाँ पर swim निजवाचक सरुनाम हो गया अपना काम खुद करना चाहिए तो खुद यानि swim दूसरों पर आसरत नहीं रहना चाहिए अपना काम खुद निजवाचक सरुनाम हो गया तो बच्चो आपने पढ़ा कि सरुनाम किसे कहती है तो जो सब्द संग्या के इस्थान पर प्रियोग में लाए जाती है उन्हें सरुनाम के कितने भेद होती हैं सर्वनाम के छे बेद होती हैं पुरूस वाचक सर्वनाम, निश्चे वाचक सर्वनाम, अनिश्चे वाचक सर्वनाम, प्रश्ण वाचक सर्वनाम, संबंद वाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम सर्वनाम सब्द जो है इस्त्रिलिंग और पुलिंग दोरों में समान रहते हैं सर्वनाम सब्दों की भी एक वच्चन और भवच्चन रूप होती हैं धन्यवाद